Rajma सबको खाने बहुत ही पसंद है। rajma अगर आप परफेक्ट बनाएंगे ना और बढ़िया तरीका से ये चावल का साथ में खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी।
नमस्कार दोस्तों, Cooking with NAYAK channel में आप सभी को स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक कमेंट कीजिए।
इधर देखिए एक किलो करीब rajma हम इधर यूज़ किया हूँ। इसमें आपको कम से कम छः घंटा तक पानी में आपको भिगो लेना है और इसको अच्छा तरीक़ा से वॉश करेंगे और इसमें पानी आपको डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डाले। इधर हम कम से कम सेवन हंड्रेड एम एल करीब पानी डाला हूँ। थोड़ा सा दालचीनी, थोड़ा सा तेज़पत्ता और थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक चम्मच करीब हल्दी पाउडर डाल के इसको कम से कम बॉयल में बिठाएंगे। पाँच सीटी लगा देंगे, ठीक है। पाँच सीटी में अच्छा तरीक़ा से rajma जो है ना अच्छा बॉयल हो जाएगा। अब इधर देखिए वन एंड हाफ कप करीब हम ऑयल का यूज़ किया हूँ। थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल यूज़ करेंगे, आप चाहे तो लेस भी कर सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। जीरा जैसे थोड़ा फ्राई हो जाए, अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। देखिए चार पीस प्याज को हम बारीक कट कर लिया हूँ। अब इसको क्या करेंगे ना, गोल्डन कलर होने तक आपको फ्राई करना है। प्याज को थोड़ा क्या करेंगे, पका लेंगे। जैसे ही प्याज जो पक जाए, अब इसमें डालेंगे क्या, जिंजर गार्लिक पेस्ट, वो भी एक बड़ा चम्मच डालेंगे। आप चाहे तो इधर आप क्या करेंगे ना, ग्रीन चिली भी आप डाल सकते हैं, मगर इधर जो ग्रीन चिली हम यूज़ किया हूँ ना, पेस्ट का यूज़ किया हूँ, आप चाहे तो साबुत भी डाल सकते हैं, नहीं तो कट करके भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जिंजर गार्लिक पेस्ट भी पक चुका है, ऑनियन भी अच्छा तरीका से पक चुका है। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच जिंजर आपका ग्रीन चिली पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालेंगे ना, उसका खुशबू बहुत अच्छा आता, ग्रेवी बहुत ही अच्छा बनता और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता। अब देखिए rajma मेरा देखिए इधर अच्छा से पक चुका है। पाँच सीटी लगाया हूँ, ज़्यादा इसमें नहीं किया, थोड़ा सा मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद में ये देखिए rajma कितना परफेक्ट और सॉफ्ट पूरा बॉयल हुआ है। अब देखिए rajma अच्छा तरीक़ा से बॉयल हो चुका है। अब इधर देखिए प्याज को थोड़ा भूनना है। इधर देखिए प्याज भी अच्छा तरीका मेरा भून चुका है। अब इसमें masala में डालेंगे क्या, आपका थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे एक चम्मच करीब, दो चम्मच इधर हम देखिए चिली पाउडर का यूज़ किया हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर, ठीक है। अब इसको अच्छा तरीक़ा से masala को भून लेंगे। Masala आप पहले डालेंगे ना, masala का जो रॉ स्मेल होता है वो भी हट जाएगा और एक अच्छा कलर आएगा और masala बहुत ही अच्छा तरीक़ा से पकेगा। इसके लिए टमाटर डालने से पहले आप masala डालिए, उसको अच्छा से भून लीजिए। अब इसमें क्या ना, बारीक कटा हुआ टमाटर को इधर हम यूज़ किया हूँ। टमाटर को आपको अच्छा तरीक़ा से भूनना है जब तक सॉफ्ट होने तक। अब इसमें क्या करेंगे, स्वाद अनुसार थोड़ा नमक डाल देंगे और टमाटर भी बहुत जल्दी आपका मेल्ट हो जाएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि masala भी बहुत ड्राई है। अब इसको थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे कि मस्त आपका टमाटर नहीं पकेगा, ठीक है।
अब इसको थोड़ा हाई फ्लेम करके अच्छा तरीका से भून लीजिए, जैसे पूरा टमाटर अच्छा तरीका से पकना चाहिए। ये देखिए कितना ग्रेवी जो है बहुत ही बढ़िया बना, पूरा परफेक्ट बना हुआ। rajma के लिए पूरा परफेक्ट masala है। ये देखिए masala मेरा बन के रेडी है। अब इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे, ठीक है। कस्तूरी मेथी जब डालेंगे ना उसका फ्लेवर ही पूरा चेंज हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया खुशबू आता है, ठीक है। अब जो rajma का masala है मेरा इधर बन के रेडी है। अब हम इसमें ऐड करूँगा क्या आपका rajma. ये देखिए rajma अब इसमें डाल देना है और इसको अच्छा तरीका से मिक्स करेंगे। सर्दियों का टाइम है, rajma chawal खाने के लिए गर्मा गर्म बहुत ही अच्छा लगेगा। ये हमको भी बहुत पसंद है, आपको पसंद है या नहीं है एक बार आप कमेंट में ज़रूर बताएं। ये देखिए थोड़ा सा पका लेंगे rajma, ऊपर से बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ज़्यादा करके। अब इसको अच्छा तरीका से मिक्स करेंगे और एक मिनट तक पका लेंगे, ठीक है। rajma देखिए पूरा पक बनकर रेडी है। rajma का रेसिपी आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। ये देखिए पूरा परफेक्ट और मसालेदार एकदम बढ़िया। देखिए rajma बनकर रेडी है। गर्मा गर्म राइस लीजिए और बैठ के खाइए। रेसिपी पसंद आए तो एक कमेंट प्लीज़ कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।